वंदे Purushottam परम प्राप्ति। लिखते हैं श्री ध्रुवनाथ जोशी जी अपने बारे में सात्वती मैगजीन में। 25 फरवरी 1955 को मैंने नया जन्म पाया। प्रेम और सत्य की प्रतिमूर्ति परम दयाल श्री श्री ठाकुर अनुकूल चंद्र जी के सत दीक्षा के माध्यम से जीवन का प्रकृत अर्थ अनुधावन करने का रास्ता पाया। मेरा जन्म 14 नवंबर 1922 को हुआ, यानी दीक्षा ग्रहण के समय मैं 33 वर्ष का था। सामाजिक तौर पर जिस तरह का जीवन होना चाहिए था, उस तरह मैं अच्छा सफल ही था, किंतु फिर भी कुछ अपूर्णता का बोध अज्ञातवश जिसके खोज में मेरा अनुसंधित सुमन इतने दिनों से अतृप्त था, उसी शुभ दिन को मैंने पूर्ण किया। मेरा जन्म एक धर्मनिष्ठ विप्र परिवार में हुआ। इसीलिए कुछ विप्रोचित वैशिष्ट एवं गुणावली मेरे संस्कार में निबद्ध था। अपने माता पिता का धर्म, विश्वास, सामाजिकता, संस्कृति एवं मानविकता के प्रति निष्ठा को देखकर सोचता कि एक अच्छा जीवन जीने के लिए इससे अधिक और क्या चाहिए। जो भी हो, सभी कुछ स्वच्छंद गति से ही चल रहा था। किंतु उसी स्वच्छंद गति में कुछ बाधा सृष्टि हुई जब मैट्रिकुलेशन परीक्षा के ठीक पहले ही मेरे पिताजी का देहांत हो गया। जीवन में एक कठिन परिस्थिति का सामना हुआ, किंतु मेरी व्यक्तित्वमयी माँ ने अपने स्नेह के आंचल से पितृहारा होने की वेदना को अनेक अंशों में ढक दिया। समय अपने निजस्व नियम के अनुसार चलने लगा एवं समय की संगति करते हुए जीवन के नियम में आगे के अध्याय सभी एक एक कर उपस्थित हुए। विवाह हुआ, संतान का जन्म हुआ, एक उपयुक्त कार्य में युक्त हुआ। सर्वोपरि मेरे सामाजिक दायित्वबद्धता अनुसृत कर्म परिवेश के बीच एक आलोड़न को हटाकर मुझे जनप्रिय कर दिया। यह सत्य है कि कुछ नहीं पाने की वेदना फिर भी जिससे मन को छेद कर चल रही थी, अथवा सोचता था किस चीज के लिए मन ऐसा उचट रहा है, सही तरह से नहीं समझ पा रहा था। उसी शून्यता को अतिक्रम करने के लिए जोर शोर से पढ़ाई शुरू कर दिया। पढ़ाई की लहर ने मेरे सीमित विद्यालय की शिक्षा को भी अतिक्रम कर दिया। ऐसा कि एक मारवाड़ी संप्रदाय द्वारा परिचालित पुस्तकालय की सारी पुस्तकें पढ़ डाली। आध्यात्मिकता, सामाजिकता, संगीत, संस्कृति इत्यादि में आग्रहान्वित हो गया। वेद एवं आर्यों की जीवन पद्धति विषय पर मेरी विशेष श्रद्धा थी एवं इस विषय में कुछ पढ़ाई भी की। बहुत पढ़े, बहुत जाने, फिर भी वह शून्यता मुझे छोड़कर नहीं गया। तो क्या मैं एक सच्चे पथ प्रदर्शक जीवंत आदर्श को खोज रहा था जो प्रकृत शिक्षा देंगे, भूल होने पर सावधान करके मुझे सही रास्ते पर ले आएंगे, मेरे उचित चलन से वे तृप्त होंगे। ईश्वर अनुसंधानी मन मेरा था एवं इस रास्ते पर चौदह गुरु की दीक्षा लिया।
ठीक ऐसे ही एक समय में स्थानीय शैली निवारणी के झालूपाड़ा के घर पर सत्संग उपलक्ष्य में मुझे आमंत्रण मिला। मैं पहुँचा एवं देखा कि एक धोती पहने सौम्य दर्शनीय सादा सीधा व्यक्ति की छवि के सामने सभी बैठकर भजन, कीर्तन, गान इत्यादि में मस्त हैं एवं कोई एक व्यक्ति उनके आदर्श नीति इत्यादि विषय पर अपना वक्तव्य रखे। जिन्होंने वक्तव्य रखा, जान पाया उनका नाम चतुर्भुज उपाध्याय है। बिहार के देवघर से वे आए हैं। यह मेरी पहली अभिज्ञता थी कि तथाकथित देव देवी की पूजा नहीं करके एक मनुष्य की पूजा की जा रही है। थोड़ा विस्मित हो गया। जिनकी पूजा हो रही है, उनके विषय में जानने का आग्रह होने पर एक व्यक्ति को पूछने पर उत्तर मिला, वे स्वयं ईश्वर हैं। उत्तर सुनकर चकित हो गया। जानना चाहे वे किस तरह हैं एवं बातचीत करते हैं कि नहीं। मुझे और भी विस्मित करते हुए चतुर्भुज दा बोले कि वे सिर्फ़ बातें ही नहीं करते, बल्कि मानव जन्म के सभी तरह की अभिव्यक्ति भी देते हैं। मन के भीतर उत्तेजना हुई, यदि ये ईश्वर हुए तब मैं उनका शिष्य होऊँगा। चतुर्भुज दा बोले, शिष्य बनने के लिए दीक्षा लेनी पड़ती है एवं मेरी दीक्षा के लिए, मेरे नवजन्म के लिए दूसरे दिन की सुबह निर्दिष्ट हुआ। घर लौटकर माँ के निकट अपना अभिप्राय व्यक्त किया। जब जान गई कि मैंने एक बंगाली गुरु से दीक्षा लिया हूँ, तत्क्षण वे नाराज़ हो गईं एवं बोली कि नेपाली ब्राह्मण परिवार में जन्म लेने के चलते शिव, रामचंद्र, श्री कृष्ण आदि देवताओं की पूजा करना ही विरे विधेय है, किसी बंगाली शुरू की नहीं। विपत्ति और बढ़ गई। जब चतुर्भुजदा मेरी माँ को समझाने गए एवं माँ एक लाठी लेकर उन्हें भगाने लगी तथा घर से बाहर करके ही छोड़ी। जो भी हो किसी तरह माँ को यह बात समझाने में सक्षम हो पाया कि मैं स्वयं ठाकुर को जानना चाहता हूँ तथा कल ही मैंने दीक्षा ग्रहण किया हूँ, जो मेरे जीवन की सबसे बड़ी प्राप्ति है। ये बता दूँ, मेरी माँ भी तीन चार माह बाद दीक्षा लेनी। दीक्षा ग्रहण करने के बाद श्री श्री ठाकुर के दर्शन की इच्छा प्रबल होने लगी। लगभग एक साल बाद सुयोग मिला, मैं देवघर गया। श्री श्री ठाकुर के सानिध्य में जाकर उनको प्रणाम करने जाते ही उनके श्रीमुख पर मेरी दृष्टि पड़ी। यह मेरा दृष्टि भ्रम था या नहीं नहीं जानता। मैंने अपने पिताजी को देखा, मैं विस्मय से अभिभूत हो गया। दृष्टि भ्रम बोध से, आँखों से ठीक ठाक निर्णय के अभिप्राय से पुनः उनकी ओर देखा। एक प्राणोच्छल दिव्य शरीर उज्ज्वल मुखमंडल, जिनकी खोज में इतने दिनों से बहुत घाट भटकने पर जो मैंने नहीं पाया, ये वही तो हैं मेरे प्राण का आराम, मेरे जीवन की ज्योति। चतुर्भुजदा श्री श्री ठाकुर से मेरा परिचय कराए। श्री श्री ठाकुर अत्यंत खुश होकर कहे, माल लेकर आए हो। कहने का अर्थ स्पष्ट नहीं समझ सका।
कुछ समय बाद ठाकुर के उठ जाने के साथ ही एक विदेशी भक्त, संभवतः रे आर्चर हाउजरमैन, हठात आकर मुझे कसकर पकड़ लिए तथा आवेगपूर्ण कह उठे, माल माल, जिसका अर्थ बाद में समझ पाया। श्री श्री ठाकुर चतुर्भुज दास से शिलांग जाने के लिए एवं वहाँ एक व्यक्ति रहते हैं, उन्हें ले आने के लिए कहे थे। उस यात्रा में चतुर्भुजदा शिलांग में कुछ दीक्षा देकर लौटने पर THAKUR ji उनसे कहे, उनको अभी भी नहीं खोज पाया। चतुर्भुजदा पुनः शिलांग गए, जिसे श्री श्री ठाकुर माल कहे हैं, मैं ही वह हूँ। चतुर्भुजदा से मुझे ही ले आने को कहे थे। उस समय मैं बहुत ही छोटा था, पोखराय देश के घर में रहा हूँ। एक दिन माँ के साथ बाजार गया था। लौटते समय रास्ते में एक नदी के ऊपर छोटा एक पुल पार करने के क्रम में पांव फिसल गया, सीधे नदी में गिर गया। नदी के प्रचंड वेग में पड़ने पर और बच पाना प्रायः असंभव था। धारा में खरपतवार की तरह बह गया। चारों ओर देखा पानी ही पानी। श्वास लेने में भी कठिनाई होने लगी। प्राण पर से नदी के किनारे लगने का बेकार प्रयास करने लगा। बचने की और उम्मीद नहीं, चारों ओर जैसे अंधकार लगने लगा। ठीक इसी क्षण एक दैत्याकृति मनुष्य मेरे सामने आ उपस्थित हुए। मुझे अनायास ही पानी से निकाल कर नदी के किनारे ले आए। ऐसा शक्तिशाली विशाल मनुष्य को तो पहले कभी नहीं देखा था। मेरे गांव के लोग या आसपास के गांव के लोग भी ऐसे मनुष्य को कभी नहीं देखे थे। कृतज्ञता स्वरूप मेरी माँ उन्हें कुछ देना चाहिए, जिसे वे लेने से अस्वीकार कर दिए एवं बोले, मुझे बचाने के लिए वे आए थे। परिवर्ती समय में सुविधा अनुसार इस घटना को श्री श्री ठाकुर के निकट व्यक्त करने पर वे सिर्फ मंद मंद मुस्कुरा दिए। एक दिन श्री श्री ठाकुर के सानिध्य में बैठा हूँ। कुछ दिनों से एक प्रश्न मेरे मन में उठ रहा था। श्री श्री ठाकुर से प्रश्न पूछ ही बैठा, जी साम्यवादी लोग तो ईश्वर पर विश्वास नहीं करते हैं। श्री श्री ठाकुर तत्क्षण उत्तर दिए, प्रत्येक ही कुछ ना कुछ विश्वास करता है। यह कहकर वे मुझे एक अमेरिकन साप्ताहिक पत्रिका क्रिश्चियन सेंचुरी मैगजीन तारीख 25 फरवरी उन्नीस सौ बासठ दिए। उसमें मिस्टर तेंद्राकफ नामक एक कट्टर साम्यवादी रशियन लेखक change in process in Russia विषय पर लिखे हैं। श्री श्री ठाकुर मुझे लिख लेने के लिए कहे। उसी प्रबंध के कुछ अंश का अनुवाद इस प्रकार है। तथाकथित ईश्वर की चित्रित मूर्ति रूप में मैं उनकी कल्पना नहीं करता हूँ। मेरे निकट वे एक आध्यात्मिक प्रतिभू तारकापुंज नक्षत्र ग्रहादि हैं एवं सभी ग्रहों की जीवित वस्तु हैं जो वंश वृद्धि में सक्षम हैं। वे एक बार में ही प्राथमिक कोष से मानव तक उनकी उज्जीवनी उद्दीपन है।
श्री श्री ठाकुर मुझे स्टिमुलस उद्दीपन शब्द के नीचे दाग देने के लिए कहे। उन्होंने कहा, वही उद्दीपन ही है ईश्वर। मैंने कहा, जी, स्टिमुलस कहने से नहीं समझा। श्री श्री ठाकुर ने कहा, स्टिमुलस का मतलब उद्दीपना होता है, अर्थात तेजी तात्पर्य तेजी तात्पर्य। मैंने कहा, मैं नेपाली पहाड़ी हूँ, बंगला उतनी अच्छी तरह नहीं समझता हूँ। श्री श्री ठाकुर पुनः बोले, तीक्ष्ण तेजन तात्पर्य। इन सब बातों को लिखते समय मेरा फाउंटेन पेन सही तरह से नहीं चल रहा था। मेरे हाथ एवं कागज पर स्याही लग गई। उसे देखकर उन्होंने विष्णु पददा के माध्यम से मेरा हाथ साबुन एवं पानी से धोने की व्यवस्था कर दिए तथा एक पेन एवं डायरी दिए, जिससे मैं उसी स्टिमुलस शब्द का अर्थ लिखा। और एक बार मैंने श्री श्री ठाकुर से जानना चाहा, मानव जीवन का लक्ष्य ही होता है ईश्वर में एकात्मीभूत होना, वह कैसे संभव है? श्री श्री ठाकुर ने कहा, लिखो, हरि के संग लगे रहो, बनत बनत बन जाए। पुनः बोले, अंतरेरई अग्नि तापे, कुप्रवृत्ति सब पुड़िए दे, कृति जागे चलंत थाके, इष्ट निष्ठ प्रसादे। भावार्थ, अंतर की अग्नि ताप में कुप्रवृत्ति को जला दो, कृति भाग में चलंत रहकर इष्ट निष्ठ प्रसाद के साथ। मेरी माँ का तीर्थ यात्रा के प्रति बड़ा झोंक था। प्रत्येक बार तीर्थ यात्रा के समय मेरी माँ श्री श्री ठाकुर का आशीर्वाद लेकर जाती एवं तीर्थ यात्रा समाप्त होने पर घर लौटने के क्रम में श्री श्री ठाकुर के चरणों में प्रणाम निवेदन करती। एक बार इसी तरह एक तीर्थ यात्रा समाप्त कर वे श्री श्री ठाकुर के चरणों में प्रणाम निवेदन की। श्री श्री ठाकुर का आशीर्वाद ग्रहण करने के साथ ही साथ मेरी माँ को ऐसा महसूस हुआ जैसे समस्त तीर्थ का दर्शन हो गया। सारे तीर्थ एक एक कर उनकी आंखों के सामने तैरने लगे। उनके दर्शन करने से ही सभी तीर्थों का दर्शन हो जाता है। यही उपलब्धि मेरी माँ की हुई। एक बार ऋत्विक सम्मेलन से लौट रहा था, अपनी बेटी के घर नेपाल के शनिश्चर नामक जगह जा रहा था। रास्ते में प्रचंड धूप थी। सूर्यदेव अपनी समस्त शक्ति लगाकर तीव्र तप्त किरण विकिरण कर रहे थे। मैं और नहीं चल पा रहा था। उसी प्रचंड दबाव के साथ चलने के लिए शरीर जवाब दे रहा था। कोई उपाय नहीं सूझने पर श्री श्री ठाकुर के शरणापन्न हुआ। उनके चरणों में प्रार्थना निवेदन किया, ठाकुर मेरी रक्षा करो, मुझे स्वस्ति दो। कुछ ही क्षण में देखा मेरे सिर के ऊपर कुछ मेघ ढक गया। सूर्यदेव को ओझल कर मुझे स्वस्ति दिया। मैंने उनकी दया पाई। बाद में श्री श्री बरदा के चरणों में उसी घटना का जिक्र करने पर उन्होंने कहा था कि ठाकुर के पास ऐसा कुछ निवेदन नहीं करना चाहिए जो प्रकृति विरोधी हो।
एक समय था जब मैं बहुत नाम ध्यान करता था। ध्यान के समय अनेक शब्द मेरे कानों में सुनाई पड़ते, कोई जैसे लगातार कह रहा हो, मेरी सहायता करो, मुझे बचाओ इत्यादि। शुरू शुरू में विशेष ध्यान नहीं देने पर भी बाद में वह स्पष्ट सुनाई पड़ने लगा। एक दिन ध्यान में श्री श्री ठाकुर का आविर्भाव हुआ। उन्होंने कहा, उन शब्दों को सुनो एवं परम पिता के चरणों में उनके लिए प्रार्थना करो। बाद में श्री श्री ठाकुर की बातों को अनुसरण करने पर वे सारे शब्द धीरे धीरे समाप्त हो गए। उस बार आचार्य देव श्री श्री दादा के निर्देश से करीमगंज में आयोजित श्री मंदिर प्रतिष्ठा उत्सव में भाग लेने जा रहा था। चलते जा रहा था टेढ़े मेढ़े ऊंच नीच पहाड़ी रास्ते पर। जयंतिया पहाड़ के उसी रास्ते पर एक जगह गाड़ी मुड़ने पर विपरीत दिशा से आ रही डिफेंस फोर्स का एक ट्रक गलती से आकर हम लोगों की गाड़ी को सामने से ठोकर मार दिया। आघात इतना जोरदार था कि हम लोगों की गाड़ी का सामने वाला भाग एक बार में ही चकनाचूर हो गया। मेरी पत्नी, गाड़ी का चालक एवं बॉडीगार्ड को काफ़ी चोटें आईं, जिससे उन लोगों को अस्पताल में भर्ती कराना पड़ा। मुझे ज़्यादा चोट नहीं आई। प्राथमिक चिकित्सा के बाद मैं एक टैक्सी से करीमगंज के लिए निकल पड़ा। घायलों के निकट मैंने अपने मझले बेटे को रख दिया। दुर्घटना के समय श्री श्री ठाकुर प्रदत्त आशीर्वादी दंड मेरे हाथ में था। मेरा दृढ़ विश्वास है कि उसी के कारण मैं बच गया। सभी घायल कुछ दिनों के बाद संपूर्ण रूप से स्वस्थ हो गए। जिस दुर्घटना घटी थी उसमें किसी के बचने की संभावना नहीं थी। मैं नहीं जानता कोई विश्वास करेगा कि नहीं। वही मंत्रपूत दंड ही जो श्री श्री ठाकुर को वहन करता है, हम लोगों की रक्षा किए। ऐसी कितनी घटनाएँ जो घटी हैं, घट रही हैं या घटेंगी, जिसमें उनकी अजच्छल दया मैंने एवं हम लोग समय समय पर उपलब्ध किए हैं एवं करेंगे, जो मुझे एवं हम लोगों को उनके श्री चरणों में अधिक से अधिक समाविष्ट कर छोड़ेगा। अनुवादक राजीव रंजन जी, सात्वती जून 2015, पेज संख्या 30, 31, 32 और 33 से। जय गुरु।